हेलो एवरीवन, एक बार आपका फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel Sanskrit Point पर। कादंबरी कथामुख से संबंधित 1 2 3 4 5 श्लोक हम ऑलरेडी कर चुके हैं। आज हम करेंगे 6 7 8 9 एंड 10। ओके, चलिए प्रारंभ करते हैं। कटु क्वणन्तौ मलदायकाः खला स्तुदन्तन बंधन श्रृंखला इव स्नस्तु साधु ध्वनि भी पदई पदई हरंती संतु मणिनुपुराः इव। क्या कहने का तात्पर्य है यहाँ पर उनका, किनका? बाणभट्ट का। क्या कह रहे हैं कि कटु क्वणन्तौ अर्थात कटु भाषण करते हुए, मलदायकाः मल अर्थात दूसरों पर दोष लगाने वाले, किसको हम कहेंगे? जो उचित नहीं है या फिर दोषयुक्त जो चीजें हैं वो मलदायक अर्थात दूसरों पर दोष लगाने वाले, खल, खल अर्थात क्या? दुष्ट लोग। क्या कह रहे हैं? बंधन श्रृंखला एवं बंधन श्रृंखला अर्थात जो क्या है, बांधने की जंजीरें, जो कि क्या होती है, स्तुदंतलम अर्थात बहुत ही कष्ट देती हैं। कहने का क्या तात्पर्य है कि कटु वचन कहने वाले, दूसरों पर दोष अर्पित करने वाले जो दुष्ट लोग हैं वह कैसे होते हैं, उसी प्रकार पीड़ा देते हैं जैसे बांधने की जंजीर अत्यधिक पीड़ा देती है। श्लोक के आगे की पंक्ति में कह रहे हैं कि ये तो हुई बात किसकी, जो दुष्ट लोग हैं उनकी। अब कह रहे हैं कि सज्जन लोग कैसे होते हैं, वो कैसे होते हैं कि जो साधु ध्वनि भी अर्थात जो सज्जनों की वाणी है वो कैसी होती है, मणि नुपुराह अर्थात मणि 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 जड़ित जो नुपुर है। नुपुर किसको कहते हैं? पायल को कहते हैं, पैर में पहनने वाली मणि। जिस संतों की वाणी मणि जड़ित नुपुर के समान पदई पदई पैर पैर रखते ही जिस प्रकार हरंती हर लेती है, उसी प्रकार साधुओं की वाणी होती है। एक बार देख लेते हैं क्या कह रहे हैं कि कटु भाषण करते हुए और दूसरों पर मल अर्थात दोष लगाने वाले खलह दुष्ट लोग उसी प्रकार अत्यधिक पीड़ा देते हैं जिस प्रकार बांधने की जंजीर बहुत अधिक पीड़ा देती है या फिर कष्ट पहुंचाती है। किंतु जो सज्जन लोग हैं, संतहु जो सज्जन लोग हैं, उनके श्रेष्ठ वचन बिल्कुल मणि जड़ित नुपुर के समान पैर रखते ही अर्थात पद पद रखते ही, या उनका जो पद्य पद्य है, एक एक छोटा छोटा जो पद है वह चित्त को अर्थात मन को आकर्षित करने वाला होता है। नेक्स्ट श्लोक को देखते हैं। नेक्स्ट श्लोक क्या है? नेक्स्ट श्लोक क्या है हमारा? सुभाषितम हारी विशद्यदौ गलान दुर्जनस्य अर्करिपोरिवामृतम तदेव धत्ते हृदयेन सज्जनो हरि महारत्नमिव अति निर्मलम। क्या कहने का तात्पर्य है उनका?
क्या कहने का तात्पर्य है? बाणभट्ट का कहना चाह रहे हैं, हारी सुभाषितम अर्थात मनोहर सुभाषित भी जो हैं गलान अर्थात गले से क्या नहीं होते हैं? विशत्याधौ अर्थात नीचे नहीं उतरते हैं। किन के? दुर्जनस्य, दुर्जन लोगों के। मनोहर सुभाषित भी दुर्जन लोगों के गले से नीचे नहीं उतरते हैं। किस प्रकार? जिस प्रकार अर्क है रिपु, अर्क सूर्य, रिपु शत्रु, अर्क रिपु अर्थात सूर्य का शत्रु कौन है? राहु। राहु में वा, राहु में वाव अमृतम, जिस प्रकार राहु के गले से अमृत नीचे नहीं उतरता है, उसी प्रकार जो सुभाषित है वह दुष्टजनों के गले से नीचे नहीं उतरते हैं। तदैव धत्तेन हृदय सज्जनों, परंतु जो इसके विपरीत होते हैं, कौन? सज्जन, जो सज्जन लोग हैं वह किनको? सुभाषित को धृतेन हृदयन अर्थात अपने हृदय में उसी प्रकार धारण करते हैं जिस प्रकार हरि अर्थात भगवान विष्णु महारत्न, महारत्न किसे कहा है यहाँ पर? कौस्तुभ मणि को, निर्मलम निर्मल कौस्तुभ मणि को अपने वक्षस्थल पर धारण करते हैं। क्या कह रहे हैं कि मनोहर एवं सुभाषित वचन जो हैं वो दुर्जन लोगों को उसी प्रकार गले से नीचे नहीं उतरते हैं जिस प्रकार राहु के गले से अमृत नीचे नहीं उतरता है। और सज्जन लोगों, सज्जन लोग उन्हीं सुभाषित वचनों को अपने हृदय में उसी प्रकार धारण करते हैं जैसे भगवान विष्णु निर्मल महारत्न अर्थात कौस्तुभ मणि को अपने हृदय में वक्षस्थल पर धारण करते हैं। नेक्स्ट श्लोक देखते हैं। नेक्स्ट श्लोक क्या है हमारा? हरंती के ने उज्ज्वल दीपकोपमयी नवई पदार्थ उपपादिताः कथाम निरंतर श्लेष घनास्त्र जातयो महास्त्रज चंपक कुंग मलैरिव। कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं कि उज्ज्वल दीप कोपमयी अर्थात उज्ज्वल दीप कोपमयी अर्थात उज्ज्वल दीपकों जैसी। क्या कौन है ऐसी उज्ज्वल दीप? यहाँ पे भी कथा की वर्णन चल रहा है कि उज्ज्वल दीपकों जैसी। क्या? चंपक, चंपक से तात्पर्य यहाँ पर चंपा, चंपक कुंगमयी अर्थात चंपा की कलियों से कैसी है वो? उपपादिता अर्थात अत्यंत सघन रूप से कैसी गुथी हुई, अत्यंत सघन रूप से गुथी हुई श्लेष घना अर्थात बहुत अच्छे से, बिल्कुल अच्छे रूप से वो गुथी हुई एवं उत्तम स्वरूप वाली। क्या है जो महास्त्रज है अर्थात बड़ी बड़ी मालाएं जो कैसी हैं? उज्जवल दीपकों जैसी चंपा की कलियों से अच्छे प्रकार से अर्थात भली प्रकार से गुथी हुई बड़ी बड़ी मालाओं जैसी। क्या है? कथाएं, बड़ी बड़ी मालाओं जैसी कथाएं। और किन कथाओं का वर्णन किया है?
दो कथाओं का वर्णन किया है उन्होंने यहाँ पर, जो कि राइटर ऐसा अनुमान लगाते हैं कि उन्होंने उस टाइम पे जो दो ही कथा फ़ेमस थी उन्हीं का वर्णन किया है। एक तो हमारी क्या है गुणाने की व्रत कथा और दूसरी है हमारी वासवदत्ता। ये दो कथाएँ उस समय प्रचलित थी तो उन्होंने कहा है कि इन दो कथाओं से बेहतर मालाओं जैसी कथाएँ जो कि स्पष्ट प्रतीत होती हुई दीप दीपक तथा उपमा अलंकारों से तथा श्लेष अलंकार से भी निरंतर प्रयोग होती हैं। अगर हम उनका भावार्थ देखें तो उनका कहने का क्या मतलब है यहाँ पर? श्लेषे घना अर्थात उनके कहने का तात्पर्य है कि जो कि निरंतर स्पष्ट प्रतीत होती हैं और दीपक तथा उपमा अलंकारों से तथा श्लेष अलंकारों से निरंतर प्रयोग होती हैं और जो उत्तम स्वरूप वाली है, वहाँ पे उन्होंने मालाओं का वर्णन किया है, यहाँ वो कथाओं का वर्णन कर रहे हैं कि वो कैसी है, उत्तम स्वरूप वाली है, वो कैसी नहीं होंगी। हरंती कहने अर्थात वो किसको नहीं हरेंगी, जो इनका इतना सुंदर, चाहे मालाओं की बात कहें, जो चंपा के फूलों से गुथी हुई है इतने अच्छे से, वो किसको हरण नहीं करेंगी या किसके मन को हरण नहीं करेंगी, किसको आकर्षित नहीं करेंगी। और यहीं पे वो अगर हम पद पद की बात करें कि श्लेष से युक्त है उनकी जो रचनाएँ, तो यहाँ पे भी उनके कहने का मतलब है कि किस सहृदय पाठक को वो आकर्षित नहीं कर लेती, अर्थात सबको ही वो आकर्षित कर लेती हैं। ठीक है, एक बार फिर से समझे, एक बार फिर से समझ लीजिए कि उज्जवल दीपकों जैसी चंपा की कलियों से अत्यंत सघन रूप से गुथी हुई एवं उत्तम स्वरूप वाली बड़ी मालाएँ, जो बड़ी मालाओं जैसी जो कथाएँ हैं, वो शब्दों के नवीन अर्थों द्वारा भला किसको आकर्षित नहीं कर लेती, अर्थात वो सबको आकर्षित कर लेती है। नेक्स्ट एवं आज की वीडियो का अंतिम श्लोक दसवां हमारा। हम्म इसमें क्या कर रहे हैं वो, इसमें कवि वंश वर्णन, अर्थात अपने कवि जो है अपने वंश का वर्णन करेंगे। क्या कह रहे हैं? बभूव वत्सयायन वंश संभवो द्विजौ जगत गीत गुणाः अग्रिण सत्ताम अनेक गुप्तवर्ती गुप्त अर्चित पाद पंकजः कुबेर नामंशः इव स्वयंभुव। क्या कहने का तात्पर्य यहाँ पर? कह रहे हैं कि वात्स्यायन वंश है, अर्थात वात्स्यायन वंश संभवो, वात्स्यायन वंश में उत्पन्न कुबेर नाम न द्विजौ, कुबेर नाम के विद्वान, अर्थात कुबेर नाम के एक द्विजो अर्थात ब्राह्मण, कुबेर नाम के ब्राह्मण क्या है, जिनके जगत गीत गुणों, जिनके जो है जगत क्या करता था, गीत गाता था, अर्थात उनके जो गुणों गुण थे उनसे संसार भर में गीत गाए जाते थे। और क्या थे, जो अग्रिण है सत्ताम, सत्ताम अर्थात जो सज्जन लोग हैं उनके वो क्या थे, अग्रणी अर्थात नेता थे। और क्या थे, गुप्त अर्चित पाद पंकजम, गुप्त से तात्पर्य यहाँ पर जो गुप्त वंशी राजा थे या फिर सम्राट थे, जिनके क्या अर्चित, अर्चित पूजा करते थे, पाद पंकजम, कमल रूपी जो उनके चरण थे या चरण कमल थे उनकी पूजा करते थे। जो कौन थे? गुप्तवंशी जो राजा थे, वो भी उनकी किनकी? जो ब्राह्मण कुबेर थे, उनकी पूजा करते थे। और जो क्या थे? स्वयंभू अर्थात ब्रह्मा के अंश, अर्थात अंश अवतार या फिर अंश अवतार तुल्य प्रतीत होते थे। कौन? कुबेर। समझ रहे हैं आपकी? वात्स्यायन वंश में उत्पन्न कुबेर नामक एक ब्राह्मण हुए, जिनके गुण संसार भर में गाए जाते थे, जो सज्जनों के नेता थे और क्या थे? अनेक गुप्तवंशी सम्राट जिनके पैरों की अर्थात चरण कमलों की पूजा करते थे और जो ब्राह्मण के अंश अवतार प्रतीत होते थे। ऐसे कौन थे? ऐसे कुबेर थे। आशा करते हैं आपकी परीक्षाओं की तैयारी अच्छे से चल रही होगी। कादम्बरी के कथामुख से संबंधित महत्वपूर्ण जो प्रश्न है उस पर ऑलरेडी फ़र्स्ट सेकंड थर्ड और पार्ट वीडियो बन चुकी है। हम लिंक डिस्क्रिप्शन में ऐड कर देंगे, अगर आप देखना चाहें तो आप देख सकते हैं। आपकी परीक्षाओं के लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। हमसे जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।